नमस्कार दोस्तों स्वाधतायब का इस्ट्टी पॉर्टी विडियो में देने जा रहा हूं या पर दो वीडियो मैं बनायते दो पार्ट में उन दोनों को मर्ज करके दे रहा हूं थोड़ा लंबा वीडियो है लेकिन एक-एक कम्प्लीट डेटा मिलेगा प्लस कई सारे ऐसे इसमें जो क्रॉप डिसीज़ वह भी मैं लास्ट में चुट दोगा और तो यह के काफी अच्छा वीडियो हो जाएगा ठीक है यूपी पीसेस प्लस स्टेट पीसेस इस अभी एक्जाम से लिए इंप्टेंट होगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका study for civil services में इस वीडियो हम दोग देखेंगे crop और plant diseases के बारे में हिंदी-उंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है पहले hindi में लिखा हुआ है फिर इंग्लिश में लिखा हुआ है ठीक है और प्लस agriculture से related कुछ important factor और ये crop और plant disease के उपर लेकिन इसे रिटेट जो फैक्ट है वो समय करेटिक लाया हूं मेरे वीडियो थे यह पहले और उसी से मैंने निकाल कर लाया हूं देखे कुछ पहले वेक्ट देख लेते हैं कि जो पनामा रोग है वो किस से रिलेटेड है पनामा सुखा रोग केले का रिलेट रह यह अरगत और बब debTI जो रोगे वह वो बाजरा का है, उक्टा रोगे, एक चनक्त можно कोड़र्ण मांप एक कुल्स को फिर को करो गांका थेक 8 फिर फ्राइल ओडी रोगए तिलका योगए आपका धानका थानका देखेंगे कि कि किस से को सिपिजन हो गाप का यह हैं और चिकन रोगए आपका अंगूर का और स्टमातर ग्रासी सूट हो गन्य का मोलिया रोगे गोईयों और जाओ का चुर्णिल फूद रोगे आपका मटर का हरिद बाली रोगे बाजरा का अब इंग्लिश में नाम देख लेते हैं देखें यह पूर डिसीज की लिस्ट है जो की बैक्टीरिया की वज़े से होते हैं जैसे की बैक्टीरियल यह पोटेटो यहनि की आलू में होती है थेक्ट है फिर फंगाई से र्लेटेड होने वाली डिसी देख लिफे जैसे रेड रॉट जो है वो सुगर के इन में गन्य में होता है अरगॉट ग्रीनियर और स्मट यह तीनों फंगल डिसीजेज है और तीनों किसमें होती ही अंशली पॉटिक से रायर्य प्पाइया इसा फूंगल डिसी जी थे काफ वीट में ऐती ही रस्त हो जाती ए है इस पर बहुत इंपर्टनित ही तव काफी ने आश्ड और उस्कस के है मैलिया हुला H increases में एक पोटेटी में लेट प्लाइट ही खाक विखन गौिसेस है रिर्डेश और टर्निप ठीक है जासी भाहिट रश्ट फिर वाइरस के लिखता है लीफज़ और मुसाइक बनाना में हो जाता है बंची। पपाया में लीफ करव तोबैको में हो सबसे पहले 1924 में रिपोर्ट की इंडिया और स्रिलंका में कभी आपसे यह पुछा जाएगा कि जो सबसे जादा रिस्पॉंसिबल है प्लांट की डिसीज़ में वो किस से रिलेटेड है पंगी से सबसे जादा रिसीज़ होती है यह आप याद रखेगा और फिर है प्लांट आर यह जो मतलब इसको डिसीज़ रिसीज़ कैसे बनाते हैं क्रॉस ब्रीडिंग करके ठीका क्रॉस इसीज़ की इसे मतलब होती है यह ग्रीन इयर डिसीज़ हो किससे लेटेड है बाज भाज對不起 बंढ़ राभी फिर अर्म कौन सी इसटेज डेफलेंट मतलब के बारे में यह मतलब सदी किया था KC में ता पिर कौन से डिसीज है ब्लाइट जो है यह किस से रिलेटेड है एपल से ब्लाइट अभी हम नहीं देखा था राइस बीन्स और भी कई सारी क्रॉप्स में होती है अर्ली लीफ स्पॉर्ट होती किसमें आपका ग्राउंड नट में पिर सेक्स्वान स्टेज राइस की क्या है मैगना फोर्टे ग्रीशिया करके यह तो यह सब आइस में कुछ और अभी मैंने लास्ट में नाम लिखे हुए है देखे रस्ट जो है यह फंगर डिसीज के नाम है रस्ट किसमें होता है वीट में होता है और आप यह समझ सकते हैं यह एर की वैसे हो सकता है यह ठीक है तो सीसम लिफ इसपॉर्ट यह ब्राउन लीफ इसपॉर्ट यह राइस में होती है रेड रॉट हो जाता है कि इसमें सुगर केन में है अब हमने देखाता है यह एरगॉट डिसीज किसकी बाजरा की याद रखे ज़रूर सीड़ बॉर् कि प्लाज डिसीज राइस की काफी में जग लग जाता है रस्ट अबढ़र्ण डिसीज है और धॉट तर्च जकुकि इसको और डिसीज है व्याइट को सकुर्ट यह एफेक्ट करता है विल्ट की इस्केल सिसे leaked डिसेज बिजन पीक ठीक है। विल्ट कॉट न्की डिसेग morning chainsğiv he और तोबैको मैं मुजएक हो जाती है लीव करल तीक हिसमें टोबैको टुमेटो पापाया में बेसिकली होती ह cultivation सब्सक्राइब हो जाता है रेड लीफ और पोटेटो में जाता है लीफ रोल पैक्टरियल डिसीज अगर आप देखें ब्लाइट मैंने बताया था राइस और सीड बॉर्ण है ठीक है ब्लैक आम जो है यह कॉटन से लेटर तुंडू डिसीज है वीट की पिर उसके बाद आप ठीक है राइस की वज़े से में जो है यह ब्राउन प्लांट ओपर है ठीक है यह स्पॉर्टेट बॉल वार्म जो होता है किसको इफेक्ट करता है कॉटन को पिंक बॉल वार्म किसको इफेक्ट करता है कॉटन को कपास को ठीक है तो यह है कुछ गुंडी बग जो है किसका य और नॉर्मन बॉर्लो ब्लू रिवलुशन के इरलल चौधरी है और वाइड रिवलुशन के डॉक्टर वी कुरियन और यह कुछ रिवलुशन के नाम दिखे हुए हैं देख लिए आप बहुत इंपोर्टेंट है यह आरो की पीडियाफ है जो हमारे पेड ग्रूप है उनको म पानने वाली जो हमारी pdf वो भी मिल जाएगी प्लस टोटल करें अफेर मिल जाएगा उपीजिके भी तो मतलब वन इसको कर सकते हैं कि यह हमारा वाट्स अप नंबर और अगर अभी भी जॉइन करेंगे तो आपको किसमबर 2018 तक पूरी PDF मिलेगा और प्लस महिने में जो टेस्ट होते हैं और प्लस में प्लस में नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस स्टेडी फॉर्ट सिवल सर्फसेज में अगरी कल्चर है यानि की फूर्ट से वेजिटेव लिखा है प्लस उसका टॉप प्रोडूसर और उसकी प्रोडिक्टिविटी हाइस कहां पे है तो यह मैं आपको शेर कर दूँगा रोहित पंडे जी के नोट से ही है और हमारे वीडियो से बनाए उन्होंने और प्लस एक ही है इन्होंने समरी भी बनाई है जैसे मैंने पेज बताया था ना को कि कौन को से पेज इंपॉर्टेंट है वो मैंने पेज मार कर लिए थे वही सब पेज पढ़ने एक्जाम के लिए और मैं खुद पढ़ा रहा हूं आपको आप बस उसमें देख लिजी एक पर ठीक है वो पेज मैंने अ इसकी पीडियाफ आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल में यह है टेलीग्राम चैनल का लिंक तुरण ज्वाइन कर लिजेगा आपको सब कुछ यहीं पर मिलेगा चलो इसमें स्टार्ट कर लेते हैं इसमें एक रिक पॉकेट बुक पहले मैं बता देता हूं जो मे प्लस इसमें काफी सारे डेटा एक्स्ट्रा भी दिया हुआ है और वो काफी इंपॉर्टेंट है जैसे फूड ग्रेंज जो आपका प्रोडक्शन है इस समय कितना है वो है करीबन 275 मिलियन टन ठीक है लेकिन 2017-18 के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो 278 हो चुका है तो य अगर आप एक बात देखेंगे आप ऑब्जर ग्यारा से लेके ग्यारा बारा से लेकर देखेंगे अगर आप यहाँ पर देखना चालू करें तो यह आप देखेंगे कि अग्री कल्चर का जो जीडीपी में कंट्रिबूशन है गिरता जा रहा है 18.5 था 2011-12 में 2017-18 में 17.1 ह हो गया कितना जादा गिर चुका है यह देखेंगे इंडस्ट्री में अगर आप देखेंगे इंडस्ट्री का भी जो है आउट्पुट लगातार गिरता जा रहा है 32.5 से 29.1 परसेंट हो चुका है सर्विस का लेकिन बढ़ता जा रहा है ठीक है 49 से हो चुका है 53.5 तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है यही चीजे यहां पर नीचे ग्राफ में डिसकस की गई है कि देखिए इस समय जो 2017 ठारा वाला फाइनेशल यह यहां पर सबसे आदा जो GDP का कॉन करता है सर्विस करती है नंबर टू पर इंडस्ट्री करती है नंबर त्री पर अग्री कल्चर कर में और यह जो यहां पर निगेटी हो गया ना 2014 में यह बड़ा इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यह चीज कि यह 2014 में अग्री कल्चर की ग्रोथ निगेटी हो गई थी यह पूछ भी सकते हैं आप से और फिर लगातार बढ़ी और फिर यह पिछ यह चीज़ें यहां पर लिखी हुई है यह प्रजेंट कॉंटेक्स में दिया है कि इस साल अगर आप देखेंगे सर्विस का ग्रोथ 7.9 परसेंट इंडस्ट्री का 5.5 परसेंट और अग्री कल्चर का 3.4 परसेंट इसके बाद हम लोग जाएंगे पेज नंबर 21 पे यह इं 9 प्लान 10 प्लान 11 प्लान में मतलब 5.8 सी ओजना में एग्री कल्चर की ग्रोथ की इतनी हुई थी वह इंप लिखा है ठीक है जैसे नौव वाले में वी थी 4% और 10 वाले में भी 3.8 परसेंट और 11 वाले में 4.4 परसेंट बस इतना ही यहां पर देखना है फिर चलेंगे 26 पे इसके नौट्स बना के दे दिजेगा बाकी लोग को भी शेयर कर देंगे ठीक है फिर 28 वाले में चलते हैं यहां पर क्या लिखा हुआ है यह एक्चुली तेंदुलकर मेठोलोजी के हिसाब से पावर्टी लाइन का यहां पर लिखा हुआ है यहां से एक चीज जो इंटरप वाले पेज पेच पर चलते हैं 31 वाले पेज में काफी सारा डेटा दिया हुआ है इंडिया का जो डेटा है 3.28 अब कका देख सकते हैं 3.28 मिलीन स्कौाइर कीलो मिटर होता है लेकिन हेक्टेर में अगर आप देखेंगे 328 अत्युंद में होता है यह 9 तरीके के जो छो लैन 1.3 है million hectare और जो gross cropped area है वो 198 है और आपका जो यह cropping intensity है वो कितनी है 141.55 मतलब 142 के करीबन है cropping intensity क्या होती है यह मैं पिछले ले वीडियो में आराम से बता चुका हूँ आपको net irrigated area 68.38 million ton और gross irrigated area 96.46% यहाँ पे graph देखना बहुत जरूरी है थोड़ा सा zoom करके देख लेते हैं ठीक है zoom कर कहां गया वो page sorry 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 यह आपका था 31 31 पे आ रहे थे न हम लोग हाँ तो इसमें क्या था इसमें लोग ग्राफ देख रहे थे यह वाला देखें यह ग्राफ 2014-15 का देखना जरूरी इसमें यह बता रहे हैं कि यह वाला जो ग्राफ है ठीक है कि कि किस जो अपना इंडिया में लैंड हो कहां कहां सबस्यादा युजर है सबस्यादा जो है percent है net area zone में 46 percent है number two पे है आपका forest और number three पे फिर यह not available for cultivation फिर fellow land और यह सब है तो number one पे आपका कौन सा है net zone area वाला है यह बस यहीं पे यहां पर यहीं चीज़ बस देखनी थी thirty through two पे चलते हैं यहां पर 32 पे ऐसा कुछ खास नहीं दिया हुआ है बस एक चीज़ यहां पर यह देखनी है कि जो इंडिया में total जो land है आपका उसमें से food crop वाली जो हैं वो 70% घेरे हुए हैं और non 72% घेरे हुए हैं non food crop वाले जो हैं वो 28% घेरे हुए हैं बस यहां पर इतना समझना था 34 वाले पर जलते हैं 33 वाले में यहां पर देखिए एक चीज़ यह लिखा हुआ है कि कौन सा जो crop है वो सबसे आदा area consume करती है तो देखें इंडिया में सबसे आदा area wise भी rice है यानि कि चावल है और सबसे आदा production भी rice का ही होता है यह दोनों चीज़े बहुत important है exam में कई बा ठीक है यह वाला जो 2016-2017 का है कि crop है सबसे आदा area किसके पास है rice चावल के पास है number two पे wheat है यह हूँ number three पे दाल है दाल के बारे में अगर आपको एक बात बताओं इंडिया का consumption करीबन 25 million ton के आसपास है लेकिन इंडिया जो है produce करती है 22-23 million ton इसलिए हम लोग 1-2 million ton हर बार कह नहीं नहीं से लेते हैं import करते हैं लेते कहां कहां से फरीका की तरफ जाएंगे तो मोजंबिक से लेते हैं साउथ इस्ट एस्या में कई सारी country's है वहां से अपनोग ले लेते हैं यह सब चीज़ें तो यह एक important चीज़े है 33 हो गया 34 में चलते हैं यहां पर एक बहुत important definition दी हैं दो से चार वाले मीडियम वाले हो गए चार से दस वाले और लार्ज वाले बड़े किसांज हो गए 10 से ज्यादा वाले बस यहां पर इतना ही देखना है नेक्स है इसमें 37 वाला नंबर का इसमें यह है देखें टॉप थ्री जो है आप के इस डेट वाइस यह आ जाएग है नंबर 3 पर नूटरी सीरियल है फूट ग्रेन में अगरा आप बात करेंगे तो ये सब इसाब किताब है फिसको बात चलते हैं 39 की तरफ 39 में यह सब दिया हुआ है कि किसका कितना प्रोडक्शन होता है राफ आइडिया दिया हुआ है फूट गिन में मनें बता है सब से आ पढ़ता है अच्छा आयल सीट की बात करें आयल सीट जो है नौ तो होते है मेन केटेगरी वाले अभी मैं बताउंगा कौन कौन से जैसे ये वाली है इन मेन केटेगरी में सबसे़ादा प्रोडक्शन होता है आपका सोयाबीन का और ऑलसीट का जो प्रोडक्शन है वो करीबान होता है 32.10 ये डेटा रट लेना ये पूछा जाता है कई बार ठीक है ये इंपोर्टन चीजे है उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर और भी चीजे दी हुई है कि किसका कितना है 2016-17 में यह सब चीजे हैं इतना इंपोर्टन नहीं वैसे जो चीजे हैं वो देखने वाली वो मैं बता रहा हूँ भी जो चीज देखने वाली है वो यह है ठीक है यहां से जो आप किताब चालू है यह सब चीजे में इंपोर्टन थे देखें राइस यानि कि चावल में टॉप त्री प्रोडूसर नमबर वेस बेंगॉली है एंपर कटमें लगिज आपकें आपको कि dialogue का जो इनडिया है दुनिया में जितनी बी दाल प्रडूस की जाती है पत्चिस परसें इंडिया ही प्रडूस करता है और सबसे बड़ा कंस्जिमर भी इंडिया ही है दालों के मामले में यह आप extra fact याद रखेगा अपनी बंद में काम आ सकता है total food train में number one पे UP है फिर मद्द प्रदेश है फिर पंजाब है oil seed का मैंने production आपको पताया था करीबन 32.1 million 10 वाता 2016-17 के असपास जो आले year में इसके estimate में उसमें नौ तरीके की जो variety है वो एक बर हाँ वो दिखाना बूल गया यहाँ पर दिखा देता हूँ यह वाला जो है variety यह देखिए यह नौ तरीके की variety है एक second ने वो आगे आएगा आगे देखेंगे जितने confusion हो यहाँ पर clear कर लेना आप लोग ठीक है एक वीडियो को एक दो बार देख लेना शायद आप इस स्पीड से सुन ना पाओ या समझ ना पाओ तो थोड़ा सा अगर आप मेरे जो वीडियो को या तो आप point eight x पे चला लेना या फिर और देख लेना इसे मैं वैसे मैं दीरे बोल रहा हूँ कफी ठीक है फिर rape seed of mustard में number one पे राजिसान है फिर मत्रदेश फिर रहराना है सोया बीन में मैंने आपको बता दिया MP है आपका सोया बीन में number one पे है दालों में number one पे है oil seed में भी number one पे है ये तीनों चीज़े याद रखना आप अभी देखेंगे हम लोग यहाँ पे ठीक है और sunflower में number one पे है करनाटका फिरान प्रदेश है total oil seed में देखें है मत्रदेश number one पे है MP pieces वाले रट लेना ये चीज़ oil seed में भी number one पे आगया है MP सोया बीन में भी number one पे है MP और दालों में भी number one पे है MP UP कहा कहा है UP का चलो ग्राप बना लेते हैं जल्ली जल्ली potato में UP number one पे है guava में UP number one पे है mango यानि की आम में UP number one पे है आवला में UP number one पे है और कौन कौन सा है दूद के production में milk के production में number one पे है UP meat के production में भी number one पे UP है ये जरूर आप याद रखिएगा ये सब important fact है कुछ और भी चीज़े हैं अभी और आगे देखते जाएंगे और आगे बताते जाएंगे ठीक है फिर ये गन्ने के हाँ गन्ने के production में भी number one पे UP है चीनी के production में भी number one पे UP दोनों चीज़े आप रट लेना ये गन्ने के production में number two पे है महराष्ट और number three पे करनाट का यहां पे कोई confusion मत रखना है यह बिल्कुल latest data है 2018 में आया है दो फरवरी को cotton में number one पे महराष्टा है फिर गुजरात है जूट में number one पे है वेस्बेंगॉल ये जरूर याद रखिएगा इस सब चीज़े 42 के बाद जो हमारे लिए important page है वो है 43 यहां पे देखें नौ तरीके के जो यह oil seed दिये हुए है यही main category में आते हैं यह कौन कौन से है यह ground nut है rape seed and mustard है soya bean है sunflower है seesumum है niger seed है sea flower है safflower castoral seed है यह तो primary sources हो गए oil seed के कुछ secondary sources भी है coconut palm oil है ठीक है तो यह है और सबस्यादर इसमें production किसका होता है यहां पे यह होता है हमने देखा था अभी किसका soya bean का बस यहां पे इतनी ही चीज़ समझनी है बाकी पूरा नहीं PhD नहीं करनी है हमको यहां पे जो जितनी चीज़ समझनी नहीं हम बता दे रहा हूं ठीक है PhD करने वालों को मैं आप यह पीडियाप दे दूँगा आप PhD कर लिना बाद में ठीक है इसके बाद देखे 51 वाला जो graph है यह बड़ा important है इसमें क्या है कि यह देखे food grain का production और horticulture का production को comparison किया है यहादा हो गया है यह सब हिसाब किताब कब से चलू है 2011-12 के बाद से 2011-12 के बाद अगर आप उससे पहले देखेंगे तो हमेशा food grain का production जादा होता था लेकिन आप जो है हमेशा horticulture का production जादा है बस यही यहाँ पे analysis है उसके बाद next जो आले page पे चलते है यहाँ पे बहुत important चीज है कि जो horticulture होता है आपका horticulture में आता क्या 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 fruits आते है vegetables आती है flowers आते है spices आता है honey आता है यह सब horticulture में आता है अगर कभी यह पूछ लें horticulture में क्या कहता है वो कौन सा होता है इंडिया का largest agriculture import कौन सा होता है वो जल्दी से बताई ही comment करके पहले वाले वीडियो में बताई था वो सब चीजे next है इसमें यहाँ पे 52 हो गया 50 अब यहाँ पे देखे cattle के मामले में यह सब चीजे सब दी होई है और इतना important नहीं है चलो हम लोग main main जो बाते करेंगे वही करेंगे आपे देखे fish production आ गया fish production बहुत important चीज़ है fish production के मामले में जो है इंडिया number 2 पे है पूरी दुनिया में number 1 कौन है वो आप comment करके बताईए ढोड़िए इसको यह latest news है यह AIB की news है यह और इंडिया का जो production है fish का total 11.41 million ton है 11.41 million ton आप देख रहे हैं यह और इसमें से सबसे ज़्यादा जो है inland का है और कम है marine का ठीक है अब fish production की बात चली तो कुछ और चीज़े देख लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा खाली space आया उपर मिलना है अब देखे फिश production में अगर आप बात करें तो fish यानि की मचली की production में number जो top three state कौन कौन से हैं number one पे है आनप्रदेश number two पे है West Bengal और number three पे है गुजरात दीके यकीन मानिए जो भी data में बता रहो बिलकुल correct है और latest है ठीक है meat के production में number one पे है यूपी और number two पे है महराष्ट, number three पे है West Bengal ये तीन रट लेना आप मतलब meat के production में यूपी है ये आप बस थोड़ा सा surprising fact है milk के production में यानि दूद के production में भी number one पे यूपी है और number two पे है राजस्तान number three पे है मद्द प्रदेश तीन याद रखे ना milk के production में number two पे राजस्तान है number three पे मद्द प्रदेश है उन के production में यानि की वुल्ग के production में number one पे है राजस्तान number two पे है जम्ठू एंड कश्मीर number three पे है करनाटिका ये तीन चीज़ important है अन्डे के production में यानि की total live stock होता है total live stock यानि कि कुल पशुदन के मामले में number one पे UP है ये जरूर याद रखना number two पे है राजस्तान ये याला इस वेस बर गया आगे चलते हैं थोड़ा उपर कर लेते हैं ठीक है और भैसों के मामले में पफैलों के मामले में भी number one पे UP है जरूर याद रखेगा ये तो UP में सबस्यादा भैसे भी है और सबस्यादा total live stock भी है cattle के मामले में लेकिन cattle यानि की मुवेशी के मामले में number one पे है MP number two पे है यहाँ पे UP और number three पे West Bengal ठीक है भैसों के मामले में number one पे UP है number two पे हराजसदा number three पे यह important चीज़ है आपे ठीक है और plus बाकी मैंने आपको बता दिया अच्छा एक चीज़ और देख लेते हैं सेरी कल्चर के बारे में वैसे सेरी कल्चर अभी last में भी आएगा सेरी कल्चर वही होता है कि आपका जब silk का production करते हैं उसमें involvement को ही बोलते हैं सेरी कल्चर ठीक है तो इसमें क्या है सेरी कल्चर अब देखें silk की बात करेंगर silk के production की silk या निकी रेशम हो गया तो silk के production में इंडिया जो है पूरी दुनिया में दूसरा number पे है चाइना के बाद चाइना जो है world का largest silk producer है इंडिया second largest है अब silk जो है वो 4 टाइप की होती है एक तो होगई मलवरी silk ठीक है बाकि तीन और type की होते है एक होता है तसर एक होता है इरी एक होता है मूगा तो 4 टाइप का silk production होता है इंडिया में ठीक है अब इस सब का अगर आप देखें तो मलबरी में जो है मलबरी का जो देखें टोटल जो सिल्क प्रोड़क्शन है वो चार टाइप की हो गई और उसमें से सबसे आदा प्रोड़क्शन किसका होता है मलबरी का 72 परसेंट जो इंडिया में सिल्क होती ही वो मलबरी यह न कनाटिका और फिर आन्त परदेश और फिर है वेस्ट बिंगोल, टॉप तॏ टॉप तीज वह गैं मलभरी के कनाटिका, आन्त परदेश, और Wisconsin वेस्ट बिंगोल, जो तसर है, तसर में नमबर अन prompt पे है जारकंद, और नमबर टू पे है छत्तिस गर्ड नमबर और नमबर टू पे है आन प्रदेस नमबर थी पे है असम ये तीन इस्टेट जरूर याद रखेगा सिल्क के मामले में सिल्क यानि की रेशम के मामले में आप याद रख सकते हैं सिल्क के मामले में लार्जेस प्रडूसर है करनाट का फिर नमबर टू पे है आन प्रदेस और नमबर त्री पे है आपका असम यह तीन चीज़े याद रखेगा बहुत इंपॉर्टेंट थी बीच में बता दी काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है आप लोग लिजेगा रोइत पंडी जी अगर आप लिख सकें तो जरूर अच्छा होगा बहुत सिक्स्टी नमबर पेच पे आते हैं यहाँ पे यहाँ पे तीन चीज़े दी हैं जो एनपी के हमने सुना है बहुत बार नाइट्रोजन फॉस्पोरस और प्रोटेसियम बेज्ड हम लोग फर्टिलाजर यूज करते हैं अगर कभी माली यही पूछ लिया जाए कि इन तिनों मे हाँ पे प्रोडूस भी कर लेते हैं लेकिन पोटेसियम बेज जो फर्टिलाजर है मूं पूरे के पूरे इंपोर्ट करते हैं 0% यहाँ पर प्रोडॉक्षन होता है तो यह आपको यहाँ पर याद रखनी है बात ठीक है देख सकते हैं आपकी कंजम्शन जादा है फसल है वो अच्छी हो जाती है, जादा पानी बरवाद नहीं होता है, waste water हम लोग बचा लेते हैं, अब दो टाइप की है, एक होती है drip, एक होती है sprinkler, drip में number one पे है आंध प्रदेश, sprinkler में number one पे है राजस्तान, और total में भी number one पे है राजस्तान, बस यहां पर इतना याद रखना है उसके बाद यहां पर cold storage capacity जो होती है उसमें number 1 पर UP है यह मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था आपको उसके बाद यहां पर लिखा हुआ है कि अब ये yield दी हुई है yield बहुत important है yield होती क्या है ये आप जड़ा बताईएगा मुझे यहां पर बहुत simple term है अगर आप google भी कर लोगे जो बहुत simple term होते है आराम से पता चल जाएगा ठीक है तो ये है अब yield देखो production हम लोग देख चुके हैं अब yield देखेंगे कि चावल के production में number 1 पर कौन था वेज बंगॉल लेकिन yield के number 1 पर कौन है पंजाब बस इतना देखना है आपको लेकिन जो yield है इसमे number 1 पर कौन है ये है तमिलना डूर ठीक है तो ये important चीज़े हैं आप याद रखिएगा आप देखेंगे ये जो टेलिग्राम कर रूप है इसको जरूर जोइन कर लिएगा PDF यहीं पर मिलेगी ठीक है अब yield के मामले में हम लोग देख रहे थे जवार में जो number 1 पर है आपका yield के मामले में कौन है वो है आनपरदेश ठीक है बाज़रा में number 1 पर है Regardless, रागी में number 1 पर है आपका ये ये वाला है ये उत्रा कंड़ है ठीक है उत्तरा कंड़ना ट्क नहीं है अरहर में अगर आप देखेंगे तो یہां पर एक सेकंड की है अरहर में number one पे कौन है ये है महाराश्टा येल्ड में ठीक है और फिर ग्राम में अगर आप देखेंगे बाकी इतना important नहीं है ये सब ठीक है तो इसलिए मैंने इसको ने लिए ग्राउंड नेट में अगर आप देखें ग्राउंड नेट में हाइस्ट जो लार्जेस प्रोडूसर वो तो गुजरात है लेकिन लार्जेस्ट येल्ड की तमिलना डूकी है सोया बीन में वैसे लार्जेस्ट है आपका मद्दब्रद्रेस और येल्ड बी अफ्रत की और सैफ लावर में है आपका करनाटका की ठीक है यह कुछ है सुगर के इन हां सुगर के में लारजेस्ट प्रडूसर तो है UP लेकिन यीइल्ड कहाँ पर सब से आदा है वह है महाराष्ट्रा पॉटन में अगर आप देखेंगे गुजरात जो है यह आपका लारजेस्ट जंद है यहाँ पे इसकी तो यह कुछ डेटा इसके ब लगा कि शायद आप कभी यूज़ कर सकते हैं इसको किसी ना किसी जगह तो यूज़ करी सकते हैं अब देखें पूरी दुनिया में अगर एक्सपोर्टर की बात करेंगे तो हम कितने नंबर पे आते हैं एक दो तीन चार पाट छे साथ आठ नौ दस दसवे नंबर पे हम एक् नंडर 10 पे यह टोटल एरिया वाइस दिया हुआ है इंडिया की पोजिसन और वर्ड की पोजिसन टोटल एरिया में आप जानते ही हम से वैंन नंबर पे हैं हमसे ज़ादा बड़ी रश्या है फिर कनेडा है फिर यूस यूस नंबर थरड पे यहाँ पे ऑफिशल डेता है इसलिए देख रही लिए गा और अरेबल लैंड के मामले में हम नंबर टू पे हैं यह वैसे हमें डिसकस कर चुका हूँ यह सब चीजे हैं टोटल सीरियल के मामले में हम हैं नंबर टू पे हैं चाइना के बाद में गेहूं के मामले में नंबर टू पे हैं चाइना के बाद द टू पे हैं ब्राजील के बाद प्रोडक्शन में गन्ने के प्रोडक्शन में चाय के प्रोडक्शन में हम नंबर टू पे हैं यह मैंने आपको बताया था कॉफी के प्रोडक्शन में हम नंबर सेवन पे हैं जूट के प्रोडक्शन में नंबर वन पे हैं और कॉटन में हैं न पैसो के मामले में नमबर उन पे हैं और उट के मामले में नमबर बारा पे हैं नमबर उन पे हैं उट के मामले में सुमालिया शीप के मामले में नमबर तू चाइना के पास और चिकन के मामले में नमबर सिक्स पे हैं प्रिक्स का यह डेटा दिया हुआ है आपस में कंपेर किया हुआ है यहां पे मुझे एक ही चीज सबसे बड़ी हान लगी कि यहां पर अर्बनाइशन वाला रेशियो दिया हुआ है जो कि UPPCS जैसे महान एक्जाम में जरूर काम आता है तो UPPCS के लिए आप याद रखेगा कि अर्बनाइश्ड एरिया के अगर ब्रिक्स में पुछा जाएगा कि इसका अंसर क्या होगा इसका अंसर होगा ब्राजील ब्राजील सबसे अधा अर्बनाइश्ड कंट्री है और सबसे अधा जो एक्सपोर्ट है वो ऑबिस से बात है चाइना कही होगा नेक्स्ट है इसमें 119 पेज़ यहां पर बस एक चीज़ दिया हुआ है ठीक है यह वाला और था कि एक चीज़ यहां पर दीवी है कि टोटल वाइल सीट में आता है जो नौव वाले सीट है और प्लस कोकोनट और को यह वाले कॉटन सीट आ जाते हैं कभी-कभी इसक साथ देखिए अगरी कल्चर मेरा मेरी तरब से जो डेटा देना था जीके वाल चैनल था एक पार नक्ता असम जैसे नंबर थी पर है चारट टाइप की सिल्क होती है यह टोटल मोलाकर मल बरी हो गई और इनल्बरी जतनी भी चारो टाइप की होती है सब की सब गोजातीं है और यह हमारे जो आप лес कौन है UAE USA और UK जर्मनी अब यह हो गया पूरा डेटा एक बार रिवीजन अगर आप चाहें तो कर सकते हैं चलो और कर लेते हैं जो बची खुची हो गई है एक बार देख लेते हैं सब एक साथ ठीक है यहाँ पे चलो बात करते हैं शुरू से बात करते हैं चावल चावल में फिर तव बात करते हैं सिर्फ गेहो में नंबर उन पे है उत्तर प्लपक एमपी टीक है जुरू में है नंबर तूर्ण पे आपका महाराश्टरा फिर आपका है बाजरह बाजरे पर.'्र तुम कोर्स सीरियल जो टोटल मोटे नाज होते हैं उसमें नमबर न पे कौन है महराष्टा है याद रखिए का मोटे नाज में नमबर न पे महराष्टा है फिर राजस्तान है ठीक है फिर उसके बाद चने में नमबर न पे कौन है चने में MP है फिर महराष्टा है फिर राजस्तान ह तूर अरहर में नंबर उन पर है महराश्रा, नंबर टू पर है करनाट का, नंबर तरी पर है MP, ठीक है जो बोलता जा रहा हूं वो अब सुनते हैं यह और इसको नोट बनाते हैं, मूंग में नंबर उन पर है राजस्तान, फिर आन प्रदेश और फिर तमिलनाडू, डाल में जो पलसेज में मैंने बताया था आपको MP हाइस्ट है, और नंबर टू पर है महराश, नंबर त्री पर राजस्तान है, टोटल फूट ग्रेन यानि कि कुल खाद्यान में नंबर उन पर यूपी है, फिर मद्द प्रदेश है, फिर पंजाब है, यूपी जो है पूरे इंडि प्रदेश है, उनके बामले में देखेंगे आप, और उपर कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो टोटल अगर आप इसमें देखेंगे हैं जैसे मूंगफली, मूंगफली यानि कि ग्राउंड नट, ग्राउंड नट में नंबर न कोन है, गुजरात है, ठीक है, नंबर नं रेपसीडर में नम्बर 1 पे हैंका तो ये कुछ है कन्ने में बताई दिया आपको नम्बर 1 पे यूपई है फिर महराश्ट्रा है और कपास में महराश्ट्रा जूट में है नमबर उन पे वेजबेंगॉल देखिए ये इतना डेटा जरूर है लेकिन ऐसा नहीं कि रटा नहीं जा सकता है जो लोग एक दूसाल से तैयरी कर रहा है उनको ये बस अपडेट करना होगा कुछ चीज़े बतली है बस बाकी कुछ नहीं बतला है आलू में नमबर उन पे यूपी है प्याज में नमबर उन पे महराश्टा है मैंने बताया था आपको एक्जामपल है कि महराश्टा प्याज में भी है और काजू में भी है और ये अनियन में भी है ठीक है अनार में भी है याद रखेगा आप नारियल कोकोनट में नमबर रण पे कौन है केरल है फिर है आपका तमिलनाडू और फिर है करनाट का काजू में मैंने बताई दिया महराश्ट है फल में अच्छा फूर्ट के प्रोड़क्शन में नमबर रण पे कौन है वो है आंतरदेश और वेजिटेबल के प्रोड़क्शन में नमबर रण पे कौन है यूपी है हमारा मसालो के प्रोड़क्शन में जो है आपका बताईए कौन है स्पाइसे के production number one पर यह मैंने आपको बताया था पहले अब बस इसी के साथ खतम होता है मेरे साथ से तो यह complete हो चुका है और पूरे दुनिया में भी अगर आप देखें कुछ और डिटा है जैसे कुछ चार जो फसले होती है बहुत इंपॉर्टेंट पैड़ी में मैंने आपको उताया था पैड़ी में देखें प्रोडूसर सबस्यादा कौन है वो तो वेस्बिंगॉल है लेकिन प्रोड़क्टिविटी सबस्यादा किसकी अच्छे अडू की ठीक है पहराश्टी है नहीं आप एक बर कंफ्यूज हो गया है आप देख लिजेगा अभी मैं बता चुका हूँ इसे कपास में कॉटन में नमबर न पर गुजराथ है लेकिन प्रोड़क्टिविटी सबसे बड़ी है MP की ये कुछ डिटा है इंपॉर्टेंट प दे तरहा हूँ आपको यहां पे important चीजें है आप देख लिजेए एक बार एक second रुकिए हाँ यहां पर थीक है चावल में मैंने इभी बता आपको क्या है पूरी दुनिया में दुनिया और इंडिया की बात करते है चावल में इंडिया नंबर दो पर है चाइना के बाद ठ लहन में नंबर उन पे मैंने आपको बता दिया बागी जो इंपॉर्टेंट वाले हैं जैसे अगर आप देखेंगे ये एक है ये तमबाकू तो बैको प्रोडक्शन में पूर्ड़क्शन में चाइना जो है इंडिया जो है चाइना के बाद नंबर टू पे है ठीक है और साब से तो हो गई कंप्लीट अप थोड़ा थोड़ा और देख लेते हैं यहां पर जैसे अगर आप टोटल जो पशुधन है लाइव स्टॉक है उसमें अगर आप देखेंगे तो नंबर वन पे कैटल में जो है कैटल में नंबर अंडिया की पूजिशन है नंबर टू मैं बता चुका हूं वैसे जरूरत नहीं इसको बताने की ठीक है हो गया है अगर आपको फिर भी लगता है कोई चीज बची हो तो प्लीज आप कमेंट कर दीजेगा यह सब चीजे हैं यहां पर ठीक है अब कुछ क्वेशन आसे पूर लिए जली जली इतना आपने इतनी देर त अबर सब्स toujours कर दो में बनाने की पोटैटो अबरान पर है आहले में नमबर न पर है गुआवा यानिके में में डॉर न पर फिर न सब्सक्राइब wheat के production में number one पे है ठीक है और कौन सा था और बाकी आप जोड़ देज़ेगा UP में बहुत सारी चीज़े बता ही थी मैंने UP का इसे flow chart बना लिज़ेगा MP का बना लिज़ेगा MP का जिसे याद आ रहा है pulses में number one पे है oil seed में number one पे है soya bean में number one पे है यह तीन चीज़ तो है और बाकी आप देख लिज़ेगा number two पे है यह टोटल food production में ठीक है तो इतनी चीज़े हैं आप यहाँ पर थोड़ा सा कमेंट करके अगर जो बीजी सिस्टेट का दे रहा हो वह इसमें अगर कमेंट करते तो अच्छा रहा है और प्लीज यार इसको एक देखो जिसको भी पीडिएफ चाहिए यहाँ पर मिल जाएगा यह ठीक है यह हमारा चैनल study for civil services टेली ग्राम में और एक चीज़े आपको और बतानी है यहाँ पर देखिए हमारे जो वीडियो के नोटिफिकेशन एक्षिली नहीं जाते हैं कि जादा तर हमारे सब्सक्राइबर के पास कई लोग बोलते भी रहते हैं जबकि मैं डेली एक दो वीडियो जालता हूं फिर भी लोग बोलते हैं कि इतने दिनों बाद आओ मैं और लोगों से परसनली भी बात की कि जादा तर नोटिफिकेशन नहीं जाते हैं एक बार फिर भी आप यह कर लिजे कि जो यह सब्सक्रिप्शन में जाके सब्सक्राइब करके और यह गंटे का जो है यह इसमें आल कर दीजेगा एक्षिली कुछ यूटूब की यूटूब में भले सब्सक्राइब करो ना करो लेकिन यहां पर जरूर कर लेना क्योंकि सब कुछ यहां पर मिल जाएगा और यहां पर कई सारे चैनल है ओल्ली ओपिपेस यह बहुत सारे हैं ठीक है तैंक यूफ फॉर लिस्निंग प्लीज आप लोग कमेंट कर दिएगा रोहित पंडे जी अगर आप से हो सके तो यह वाले नोट्स भी बेज़ दीजेगा वैसे ओल्द बेस्ट है थैंक यू अपने इतने सारे नोट्स भेजे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेडी फोर सीविल सर्विसेस में एक्री कल्चर का पूरा लेटेस डेट लिया है और जो इंपोर्टेंट पेजेस हैं वो मार्क कर लिया है वो सब मैं आपको बता दूँगा और यह होटी कल्चर है 514 पन्नों की रिपोर्ट है लेकिन इसमें भी टेंशन रही जरूत नहीं सब कुछ मैंने पढ़ लिया इसमें जो इंपोर्टेंट वाली चीज़े है वो मैंने पेज मार्क कर लिया है वो मैं आपको बताता जा रहा हूँ आप लोग नोट बना लिजेगा अगर कोई ऐसा बंदा है बंदी हो कि वो पूरे अच्छी रैटिंग में नोट बना के हमसे शेयर कर सके तो बाकी लोग को भी शेयर कर दूँगा मैं और इन दोनों क पेज दिए पेज़े मैंने मार्क कर रखें मैं उसी में बताऊंगा सबसे पहला पेज तो यही है कि गवर्मेंट ऑफ इंडिया का एक मेजर इनिशेटिव है मिसन फॉर इंटीग्रेटेड डिवलप्मेंट ऑफ होटी कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है यह टोटल होटी क बोला हुगा है तो प्पादन में हाम के लायम और लिमन और पपाया और और ओक्रा यानि क्वेटे में इंडिया नंबर वन पे है ठीक है उसके बाद आपकी यह जो इंपॉर्टेंट वाली यहाँ पे चीज़ हाने फानद और होटी किल्चर में क्या क्या आता है देखें इसमें सब कुछ कॉंसर्ट टॉंसर्ट सब मैंने डिसकस की हैं क्रॉपिंग इंटेंस्टी कितनी इंडिया का नेट सोन इरिया कितना सब कुछ अगर आप यह पूरा वीडियो देखेंगे तो बहुत कुछ आपको मिलेगा इन पूरी रिपोर्ट का सार दम नीचोड़ के दे दूगा आप करा है word przet جर् Giving प्रूट यानिकी फड़ वेजिट्टेबिट लियानिक सब्चीया मसाल ब्र Isn't andere कि प्लांटेशन fish लो ऊब क्रॉप प्लावर तीच है यह सब मिलाके आते हैं हृटि-कल्ट इसमें यह सब चीजे भी मैं बताओंगा कि इंडिया सबसे आधा इंपोर्ट किस एग्री कल्चर कॉमिटिका करता है और एक्सपोर्ट किसका करता है ठीक है यह वाली बात मैं बता चुका हूँ और मैंने पेजेस मार किये हुए हैं वो पेजेस मैंने दिखे हुए हुए हैं और अब हम लोग आते हैं में में चीजे में सब मार्क कर लिए हैं सब नहीं पढ़ना है जो पढ़ना है मैं बता दे रहा हूं देखिए अप्रिविएशन लिखे हुए है कुछ-कुछ जो इंपोर्टन वाले है वो मैंने बता दिया बाकी इतना नहीं इंपोर्टन और कुछ-कुछ है आप एक बड़ देख लिजेगा इसको ठीक है इतना इंपोर्टन नहीं यह फूड यह वाला एफ यह वाला है फूड अगरिकल्चर और और ऑर्रिजेशन ऑफ यॉन इन इसन इफिर पिर यह इंडिया के कुछ हैं इंपोर्टन रिसर्च इंसीटूट जीसे आई एसरघ एंडियन अई हम्त الاकें कि स्थांटी सर्च इंस आप्रोरिकल्चर और ऑर्फ मेस होगा एक national जो आपका NPA CC है तो नेस्टनल प्रोग्राम जो क्लाइमिट चेंज एक्षन में आठ मिशन थे मैंने एक ट्रिक बताई थे आपको सहवाग इसे हाई होटेल के प्रोड़क्षन है उसमें सबसे जादा प्रसेंटेज वेजिटेबल का सबजियों का करीवन 54 परसेंट से यह जादा जो इवेजिटेबल है और करीबन 30 के आसपा से फूर्ट तो ये दोनों मिला के करीवन 90 परसेंट है अब इनका डेटा पूरी तरह से क्यों नहीं आपाता है क्योंकि जो वेजी टेबिल हैं कई बार चोटे-चोटे plots में उगाई जाती हैं और या फिर घर के पीछे उगाई जाती हैं उनका data नहीं आपाता है और कई सारे ऐसे भी हैं कि वो multiple time उगाई जाती है single season में ठीक है और कई सारे हैं fruit tree scattered हैं तो उनको नहीं यहां पे include किया सका है यह सब बाते बताई गई है इसलिए data पूरी तरह से यहां पे नहीं आपाया है ठीक है इसके बाद देखे चमन का यह full form मैंने बताई दिया था आपको फिर हम लोग चलते हैं 39 नंबर पेज में यह important है यहां से अब देखे होटी कल्चर का क्यों डाइवर्सिफिकेशन की जरूरत है क्योंकि इससे अब देखे में बात यह भी है कि employment भी आएगा होटी कल्चर जादा करेंग तो export कर सकते हैं हम और इंडिया में nutrition के यह सब चीजें तो यह जो मेंस में पॉइंट लिखने के लिए आप आ सकते हैं आपर काफी सारी चीजें हैं यह department of agriculture and cooperation जो है ministry of agriculture का यह नोडल department है ठीक है और यह जो है इसमें कि यह जो total आपका share यह प्लान के share में प्लान में शेर है होटी कल्चर जाद थी पॉइंट नाइन परसंट था नाइन तान में और फोर पॉइंट परसंट हो गया है आपका 12 वाले प्लान में तो यह हो गया million तन तो vegetable हुगाते है मतलब जितना भी होटी कल्चर है 50% से जादा जो है vegetable अगर मानलो यही पूछ लेगा भी कि होटी कल्चर की सबसे बड़ी जो है आपकी कौन सी कौन कॉमरिटी है वो है vegetable ठीक है मतलब सबसे जादा क्या होगाते है हो आप अप देख सकते हैं यह पूरा 175 million ton है 300 million ton के आसपास में तो second number पे है fruits हमारा इसका कितना है इसका करीबन 85 के आसपास है million ton और फिर है आपका plantation crops है ठीक है और फिर यह जो है यह flowers are neuromatic है फिर spices का भी ज्यादा है थोड़ा तो बस यह आप देखिए 5 चीजों में से सबसे आदा जो है हमारा वो क्या है सबसे क्यों सा है वो है आपका fruits ठीक है तो यह थोड़ा जयाद रखिएगा यह fact मैं बताता जाओंगा और होटी कल्चर का total उसमें कितना है यह agriculture में 30% अब देखो यहाँ पे जो main खेल चालो होता है यहाँ पे सबसे बड़ा इंडिया का fruit producing state कौन सा है वो है आन्परदेश सबसे जादा फल का उतपादन कहां पे करते हैं आन्परदेश नंबर वन पे हैं नंबर टू पे है माराश्ट्रा नंबर थ्री पे हैं उत्तरपदेश तीन याद रखो बस बहुत है ठीक है डेटा चेंज हो चुका है उसके बाद अगर आप देखेंगे तो जो वेजी टेबिशन सबसे बड़ा वाला कौन सा है आन्परदेश अभी देखें पूरा और भी बहुत सारी टेबिल आएंगी बहुत सारी चीजे बताऊंगा मैं नमबर वन पे हो गया आपका वेजी टेबिल में आपका यूपी नमबर टू पे हो गया वेजबिंगॉल नमबर त्री पे हो गया मत्रदेश तो यह डेटा चेंज हो चुका है बहुत इंपॉर्टेंट है यह देखना आपको उसके बाद और भी चीजे कुछ देखनी है सब से बड़ा यह जो फूलों का प्रोडूं स प्रोडूर्ट कर्नाट का रूध रूक नाट प्रोडूर के नमबर वन पे कौन साइस टेट है वो है त' सेकंड नमबर पी करनाट का थाई वो 300 क्रास कर चुका है वह अब हम सब देखेंगे के टेंजन वाली बात नहीं है ठीक है और आगे चल के कोशिच करते हैं और सारी चीज़े देख लेते हैं बहुत-बहुत सारी चीज़े देख लेते हैं यह सब तो यह है कि मन्तली फ्लक्ट्वेसन होता है पोटेटो का उनिय है कि कहां से क्या पूछ सकते हैं citrus fruit में आता है lime lemon और mandarin ठीक है और मंदारीन करके एकफाल होता है और sweet orange आता है मुसम्मी यानि की और other ये सबाते है citrus fruit के अंडर में ठीक है अच्छा ये अगर कभी पूछा जाए आप से कि देखिए जो ये अगर आप देखें इसमें होटी कल्चर क्रॉप में, जितने भी आलमंड है, पिल है, इन सब में सबसे रदा प्रोडक्षन किसका होता है तो देखिए, सबसे ज़्यादा जो एरिया किसके एंडर में है सबसे रदा एरिया आम के एंडर में है ये आप यह दो रखेगा, होटी कल्चर में लास्ट के तीन सालों का अगर आप देखें आपे देखें हमने fruits में देखा है भी total agriculture crop नहीं तो ये तोड़ा ज़र correction है आपे total fruit में सबसे ज़्यादा area किसका है सबसे ज़्यादा area है आपके आम का ठीक है आपके आम का नहीं sorry सबसे ज़्यादा fruits में देखें area किसका है mango का है और सबसे ज़्यादा production किसका होता है बनाना का के लेगा ये मैंने देखें वैसे ऐसे पूछे नहीं आते हैं लेकिन agriculture कई जारे exam होते हैं मैंने उनको भी करके पूछ लिया कि क्या पता कहीं से भी पूछ लें लोग अब वेजी टेबिल में सबसे ज़्यादा क्या हो गाया जाता है सबसे ज़्यादा जो होता है production भी आलू का है और सबसे ज़्यादा area भी आलू के अंटर में और कोकोवा हो गया और कोकोनट हो गया ठीक है तो यह यहाँ पर में इंपॉर्टन चीज बता नहीं थी आपको फिर है आपको और आगे चलते हैं यह वाले चीज आप देखिए जो मैंने बताया आपको कि सबसे ज़्यादा होटी क्ल्चर के प्रोडुक्शन में क्या प्रडूुस करते हैं अधीन नबर प्रूट्स नंबर या इंप को सब चीज मैं पड़ चुका हो खुद देखिए यहाँ पर कई सारी table बनी हुई थी मैंने कुछ data निकाला है यहाँ पर actually यह वाली जो चीजा agriculture से related नहीं लेकिन यहाँ पर मुझे दिखी और government की है यह government का document है तो यही मानी जाएगी अगर आप से महाँ लोग पूछ लें कि सबसे ज़्यादा जो गरीब इस्टेट कौन सा है पावर्टी लाइन मतलब सबसे ज़्यादा पूर कहां पर रहते हैं तो सबसे ज़्यादा रहते हैं आपके percentage wise अगर आप देखेंगे तो 36 गड़ में है rural area में भी urban area में भी सबसे ज़्यादा आपके 36 गड़ में भी है सब पेजों की लिंक मैं दे दूँगा आपको टेली ग्राम में यह पीडिया भी शेयर कर दूँगा ठीक है यहाँ से आप खेल होगा main यह वाला देखें यह भी खेल कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है लेकिन इसमें यह है कि यह पूछा गया है कि देखें cold storage जो होते हैं इनको store करने के लिए preserve करने के लिए सबसे ज़्यादा किस स्टेट में यह वाला डेटा बस यहां पर important है सबसे ज़्यादा कहां पर है उत्तर पतेश में रटलो इसको ठीक है यह वाली चीज तो रटनी पड़ेगी जो यहाँ पर ज्यादा तर डेटा है रटन इंडिया में यह चीज दी हुई है और फिर मैंने और भी रिसर्च की अपनी और उसमें यह पाया कि देखिए अगर planning commission के हिसाब से जाएंगे तो planning commission ने इंडिया को 15 एग्रो क्लाइमेटिक जोन में आपका यह मतलब बाटा है किस के अधार पर फीजियोग्राफिक के अधा पर geological formation के अधार पर climate और cropping pattern के अधार पर ठीक है तो 14 जो है वो mainland में है और एक आपका बेव बेंगॉल और Arabian Sea में है तो यह है अग्रो क्लाइमेटिक जोन अब देखिए इसका map भी दे दिया है मैंने इसलिए सब कुछ आराम से comprehensive तरीके से पढ़एंगे ठीक है कोई चीज मिस नहीं होगी देखो यह एक अग्रो क्लाइमेटिक जोन 15 पंदरह दिक रहे हैं आपको पहला है वेस्टällen हमालिया फिर प्रम मिड्टी चीज तो यह रटलो ठीक है तो यह वाली चीज मैंने उठा लिए और आप देखें दो चीज और है यहाँ पर एक एक एकलोजिकल जोन भी होता है और एक एकलोजिकल जोन और होता है एकलोजिकल जोन जो है आपका नैशनल ब्यूरो आफ स्वाइल सर्वे और लेंड उसे हेटन के हिसाब से कितने एंडिया में इंडिया में 20 एग्री कल्चर इस और एग्र एकलोजिकल जोन है ठीक है एग्रो क्लाइमिक टिक वाले कितने हैं वह हैं 15 नीतियाओके जाब सले के liar और ये सकम हैं । ठीक है आप देख लीजेगा मैं पीडियाप शेयर कर दूँगा वैसे बताने जरूरत नहीं है नंबर याद रखो एक्जुली यह लोग नंबर पूछ लेते हैं कितने नंबर हैं तो एक्ग्रोक्लाइमेटिक कितने हैं नीटियाओ के साथ से 15 और एक्ग्रोक्लाजिकल कितने लिए है मैंने दोनों अलग-अलग नीटियाओ के साथ से 15 हैं ग्रोक्लाइमेटिक जोन और आपका ये जो दूसरे ये हैं नैसनल अग्रिकल्चर रिसर्च एनर एपी के प्रोजेक्ट के साथ से 127 हैं यह रटनी पड़ेगी ठीक है वन फुर्टी से उन हो गया अब इसके ब सबसे पहली तो फॉरेस्ट है 2017 की फॉरेस्ट रिपोर्ट की पूरी समरी मैंने दे दिये अलग से तो वह आपको उसमें देख लिजेगा या फिर मैं इसका और उसका मिलाकर एक अलग से वीडियो दे दूँगा लेकिन वह मैं दे चुका हूँ इंडियन स्टेट और लिखा हूँ वह देख लिजेगा अब ठीक है और जिसी स्टेट की त्यारी कर रहा हूँ वहां का जरूर फॉरेस्ट का देख लेना उसके बाद यह नौन अग्रिकल्चर उसके लिए हैं देखे नीचे लिखा है परसेंटेज और उपर लिखा है टोटल कितना मिले नेक्टेर है ठ पूरी उसमें मैं सब डिफाइन कर चुका हूँ ठीक है आप उससे देख लिए करेंट फैलो कितना है आप देखें आप इंपोर्टेंट वाली बात क्या है नेट एरिया सोन कितना है इंडिया का वो है करीबन 45% के आस-पास करीबन 45% के आस-पास है 2013-14 के साब से लेकिन मतलब होता है इक आपने एक की फील्ड को एक बार से ज़्यादा एक अगरिकल्चर यह मतलब एक साल है अपका और एक से ज़्यादा नंबर आपने बार उसको वहां से क्रॉप ले ली तो वह गया आपका cropping intensity ठीक है तो मतलब अगर आप एक net sown area में एक ही crop को एक बार से ज़्यादा करेंगे तो वो ज़्यादा वहाँ पर आ जाएगा proportion आ जाएगा जाएगा ज्यादा production आ जाएगा इसका देखें वही definition भी लिखे हुई है कि आपका number of crops from the same field एक ही field है और आप एक से जादा बार अगर उसका वहाँ पर cropping कर रहा है तो वो हो जाएगी cropping intensity और उसका formula क्या है gross cropped area divided by net sown area into 100 तो यह figure रटने पड़ेंगे cropping intensity कितनी है 142 करीबन है और gross cropped area कितना है करीबन 200 है net sown area कितना है 142 है करीबन ठीक है 2013-14 के हिसाब से और यही वाला latest दिया है कुछ और चीदे दी हुई है लेकिन वह मैं अभी बताऊंगा agriculture report में दी हुई है अब देखें इसमें एक चीज़ यह दी हुई है कि कितनी स्वाइल है कहां पर क्या है कितना है तो यह सब चीजे पूबहरा तो एक hectare का मतलब क्या होता है कि आपके 100000 mm होता है यह देखिए यह दिया हुआ है कि marginal किसको बोलते है फार्मर small किसको बोलते है, semi medium किसको बोलते है, medium किसको बोलते है, large किसको बोलते है ये चीज farmer के उसपे कि कौन से किसान जो है, marginal लेक्दम सीमान्त हो गए, छोटे किसान हो गए, बड़े किसान हो गए, मंझोले किसान हो गए ये सब जो इनली के ट्रम्स होते हैं वही लिखे हैं Meginal का क्या मतलब है? 1 hectare से Kम Small का क्या मतलब है? 102 hectare Semi- свет mica क्या मतलब है? 2 से 4, Medium के मतलब है 4 से 10 hectare और Large का मतलब है 10 hectare से जादा ये रट लो रटना पड़े गए ये ठीक है? आगे चलते हैं 59 पेज़ पे कि यहां से चालू होता है सबकुछ देखे जो आपका सोर्स वाइस इर्रिगेट्टेट अरिया अभ यहां से क्या इंपॉर्टेंट डेटा निकल रहा है कि इर्रिगेशन एरिया में कि सोर्स से हम सबसे ज़्यादा एरीगेट करते हैं जो सिछाई है सबसे आदा किस से हम लोग irrigation करते हैं ट्यूवेल से करते हैं तो यह आँ पे important वाला fact है उसके बाद एक और है आँ पे फिर अगला page इसमें क्या है कि आप यह देख सकते हैं कि सबसे आदा जो irrigated area है किस state के अंडर में यह question पूचा जा सकता है ठीक है तो यह सबसे आदा total net irrigated area कि कौन सा state के अंडर में है उत्तरवदेश के अंडर में यह रट लीजेगा ठीक है यह important fact है पूरा देख लिए हैं मैंने सब मिला लिया है तो सबसे आदा कहां पे है आपका उत्तरवदेश में है state wise irrigated area और यह देखे 2011-12 का ही है डेटा इसमें latest report में यह दिया हुआ है और सबसे आदा अगर आप देखेंगे कि country के किस region में irrigated zone है irrigation मतलब सिचाइज की विश्टा सबसे आदा है west में है ठीक है west में क्या क्या है 36 गजरात और मत्रदेश और यह महराश राजस्तान गोई यह सबाते है तो यह important बात है अब इसके बाद चलते हैं हम लोग 188 पे जहां से जो production production है चालू हो रहा है सब कुछ कोवन सक इस पे है और यह सब चीज़े है ठीक है यहां से चालू हो रहा है अब देखें यह state wise है area और production दिया हुआ है horticulture crop का ठीक है तो इसमें आप देख सकते हैं यहां पे कि देखें एक चीज़ और देख लिज़े हैं यहां पे कि UP जो है पूरे इंडिया में horticulture का अगर जितनी भी पाँच वेराइटी जो fruit, vegetable, plantation, aromatic or medicinal, or flower इन सब को total कर दिया जाए इसमें spices और honey भी मिला दिया जाए तो UP है largest producer ठीक है यह वाला fact जो है यह interpretation है इस पूरे table का ठीक है यह analysis है यह और उसी के साब से मैंने निकाला आए यहां पे ठीक है तो सबसे बड़ा producer कौन हो गया horticulture में including spices और honey वह है UP हमारा सब का UP 189 वाले में चलते हैं यह वाला है क्या है fruit crops में दिया है fruit crop में मैंने बताया था फाल का सबसे बड़ा उत्पादा कौन है आपका आन्थ प्रदेस है number 1 पे आन्थ प्रदेस है और number 2 number 3 पे हम लोगों देख लिया था number 2 number 3 मैंने बता दिया था भी आपको आप बताईए कि जल्दी से कमेंट कर दीजेगा इसमें अब देखें जितने भी बहुत सारे आने वाले हैं सबके number 1 2 3 नहीं देख सकते हैं तो हम लोग अगर आप देखेंगे तो total plantation crop में कौन सा है वो है केरला ठीक है केरला largest producer है आपका largest है ये plantation crop में ये note कर लिजेगा यहां पर फिर उसके बाद और आगर आगे चलें आप तो ये हम लोग हाँ spice में, फिर spice में, यानि कि मशालो में, number one पे कौन सा state है, आंद परदे से रट लेना इसको, ठीक है, number one ही देखना भी, number one है, आंद परदे से, ठीक है, वैसे अगर आप number two देखेंगे, तो गुजरात है, ठीक है, ये, नई, number two पे सुरी, राजस्तान है, number two पे राजस्तान है, number three पे गुजरात है, तो मसालो में, number one पे आंद परदे से, number two पे आपका राजस्तान है, और number three पे गुजरात है, मसालो में, spices में, ठीक है, उसके बाद अगर आप देखें, flower के production में, number one पे कौन सा तमिल नडु में ने बताया था इसमें यादा नहीं देखना है कुछ अरोमेटिक्स और मेडिसिनल प्लांट्स में टॉप प्रोडूसर कौन है वो है मद्द प्रदेश ठीक है उसके बाद और आगे चलें यहां पर और अच्छे से दिया हुआ है कुछ-कुछ बड़े उत्तरप्रदेश फलो में है नंबर आपका थ्री पर उसी का देखे फिर यहां पर यह डायग्राम हम लोग देख चुके हैं वैसे पहले फिर देखे सब्जियों में नंबर नंबर तू पर इस ब्रदेश जिस भी स्टेट के आप त्यारी कर रहा है उसका नंबर जरूर तो यह चीज इंप्रोटेंट है यहां पर उसके बाद आप और आके चलें अगर यहां पर फिर देखिए फलावर में नंबर नपे तामिल नाडू है यह बता जूकर आपको पहले भी तो यह इंप्रटेंट चीज़ फलावर में नंबर नंबर नंपर अंद्पर्देश फि देगा उसके बाद और आगे चलते हैं और अब बहुत सारे डिटा और आने वाला भी हमारे पास यह है देखिए आलमंड यानि की बदाम में नंबर उन पर कौन सा है इमाचल प्रदेश नंबर टू पे जम्मू कश्मीर दोई में हुआ है सिर्फ ठीक है फिर आवला जो आवल प्रदेश निक टॉप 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 रटलो कम से कम जो सेव में सबस्यादा प्रोड़क्शन कहां पर होता है जम्मू कश्मीर में होता है रटलो इसको नंबर टू पे इमाचल प्रदेश है यह कई जगए इधर ऐसे उसे दिया हुआ है हम लोग सब इसको कर लेंगे टेंस यहीं सब कंटिन्यू है लेमन और मतलब नीबू इबू जो है वह सबस्यादा कहां प्रोडूक्शन होता है वह आंद प्रदेश नंबर टू पे तिलंगाना नंबर थी पे कनाटिका है फिर आपका वहीं कंटिन्यू है फिर इसको और गुमाना पड़ेगा गुमा गुमा के अँड़ेगा है फिर कनाटिका अचा देखेंगे अशर कोईवाले में बी नंबर टू पे है तो मतलब एक देख सकते हैं आप ये तीन चीज़ो का कोंब्ञेशन है कि ग्रेप्स है उनियन है और काजू है तो किस चीज में काम आता है बताईए ये और फ़नी सा क्वेश्चन है आंसर कोई देगा तो फिर अच्छी बात है अमरूद के प्रोडक्शन में नंबर उन पर यूपी है अभी हमने देखा यूपी किस में किस में नंबर उन पर यूपी है तो यूपी कहा कहा पर हो गया आम में हो गया अमरूद में हो गया सब्जियों में हो गया टोटल ठीक है और नंबर टू पे मैंगो में है और मैंगो म फिर उसके बाद और फिर गुमादिया हैं लोगों ने पपाया मतलब हो गया पपीते में नंबर 1 पे है आन्परदेश और इंडिया नंबर 1 पे पूरी दुनिया में सबसे आदा पपीता कहा प्रडूज होता है इंडिया में नंबर 2 पे है पपाया में गुजराथ फिर पाइ पैनेपिल में नमबर उन पे बंगाल में है वेस्ट बंगाल में है बहुत ज़्यादा यह लोग खाते हैं पैनेपिल और अनार में अगर आप देखेंगे अनार में नमबर उन पे महाराष्ट है ठीक है अनार में महाराष्ट है ग्रेप्स में महाराष्ट है अनियन में भी हम बीन्स में नमबर उन पे है गुजरात ठीक है, सोया भी नहीं है, यहां पे बीन्स है फिर उसके बाद है बॉटल गॉड यह बिहार है इसमें बिहार वाले लोग बीपेसी वाले देख लीजेगा इसको, और ब्रिंजल यानि की बैंगन में नमबर उन पे है वेस्ट बिंगॉल ठीक है नमबर टू पे उडिसा है फिर आपका है कैबज यानि की बंद गोबी में भी नमबर उन पे वेस्ट बिंगॉल है नमबर टू पे उडिसा है फिर उसके बाद आपका है फिर गुमादिया कैपसिकम जो होता है ना कापसिकम ख्वाते हैं आप 14 मीं, 9 मीं में डालते हैं उस में number 1 पे है करुनाटक number 2 पे है इमाचल प्रदेश कैरट यानी गाजर में number 1 पे है हरयाना और number 2 पे है invest के इंचाब पर नमबर 3 पे है उत्तर प्रदेश ठीक है फिर गुमा दिया कॉली फ्लावर जो होती है आपकी बंद गोबी देखे यह है गोबी और कैबेज युक मा ने क्या देखा था बंद गोबी तो गोबी में नमबर वन पर कौन है वेस्ट विंग ओल है ठीक है उसके बाद फिर गुमा दिया यहां पर देखे क्युक्यूंबर यहांनी की ककड़ी में नमबर वन पर है हर्याना नमबर टू पर है करनाटका और नमबर फूर पर है यूपी तो यूपी ककड़ी में नमबर वन पर है करनाटका और नमबर टू पर है मत्द प्रदेस फिर मस्क मिलन जो होता है आपका मस्क मिलन का मतलब होगा है खर्बूजा और वाटर मिलन का होता है तर्बूजा तो खर्बूजा सबस्यादा कहां पे होता है यूपी में होता है यूपी में क्या क्या होता है आवला आम, अमरूद, ठीक है टोटल, वेजिटेबिल और यहां पे खर्बूजा पिर उसके बाद ऑकर आंड प्रदेश है ठीक है फिर आपका क Чтобы आर इसके बाद है आपका उनियन डिखेश्आ था प्याज में नम्हारास्ट्रश तो महारास्ट्र रहतあ हो गया और आह यह ग्रेप्स हो गया अभी हमने देखा था अनार में नमबर न पे महाराश्ट्रा है ठीक है और और भी अभी देखेंगे मद्ड ब्रिस नमबर टू पे अनियन में पीज यानि कि मटर में नमबर न पे है आपका यूपी तो यूपी किसमे किसमे हो गया, आवले में, टोटल सबजियों में, आम में, अमरूद में, और किसमे बताया था अभी, देख लिना आप एकबर, और ये पीज में, ठीक है, उसके बाद है आपका, पोटेटुम आलू में भी नंबर वन पर यूपी है, याद रखिएगा, कमेंट को मैं जब ढूड़ के पिंड में लगा दूँगा, चो बाद में आपको आसानी रहेगी, और या फिर कोई पूरी समरी दे सके मेरे वीडियो की, तो प्लीज कमेंट के फॉर्म में दे दीजेगा, तो मैं उसको पिंड कमेंट में लगा दूँगा, ताकि सब लोग शकरकंद, शकरकंद में उडिसा नंबर वन पे है, नंबर टू पे केरला है, फिर टैपियोका में नंबर वन पे तमिलनाडू है, नंबर टू पे केरला है, फिर यहां पे गुमादिया है, तर्बूज में भी यूपी नंबर वन पे है, खर्बूज में भी यूपी नंबर यूपी सबजी में भी टोटल यूपी नंबर वन पे है इतनी चीज़ अभी तक मुझे याद रहे गए इसने मैंने एक साथ बता दिया आपको आप भी प्लीज लिख दीजेगा लास्ट में फिर उसके बाद हम देखेंगे ये वाला लूज फ्लावर फ्लावर में तो नंबर टू पे करना टका है ठीक है उसके बाद ज्यादा नहीं देखना है बहुत डेटा है दिमाग पगला जीए प्लांटेशन क्रॉप में मैंने बताया था नंबर वन पे केरला है नंबर टू पे है तमिलनाडू एक एक क्वेश्चन का अंसर मिलेगा इससे और एका नेट सुप इस नोट्स ठीक है उसके बाद और आगे चलते हैं और एकानेट सुपाड़ी में नंबर वन पे करना टक है फिर केरला है कैश्यो नट यानि की काजू में नंबर वन पे महाराज तेखा महाराज क्या क्या बताया था काजू अंगूर अंगूर से निकलती है दारू ठीक है क कोवा में नंबर वन पे है आंद प्रदेस नंबर टू पे केरला है फिर चिली में देखा था ग्रीन चिली में करनाटक नंबर वन पे था लेकिन ड्राइ चिली जो होता है उसमें आंद प्रदेस नंबर वन पे है कोरिंडर जो धनिया होती है वो सबसे आदा राजस्तान में गार्लीक मतलब हो गया लहसुन में नम्बर 11 पे मद्प्रदेस है नमबर 2 पे राजस्ताइन और नमबर 3 पे UP है लहसुन है और जिंजर मतलब अधरक होती है अधरक में नमबर 11 पे असम नमबर 2 पे हैं वेस्बिंगोल नमबर 3 पे महनास्ट्रा है ठीक है आगे चलें तामार यानिकि आपका हो गया। Imli में नम्रो उन पर है आपका Karnatak लूब चैनलना डूए। फिर उसके बाद है टृम्डरीक जाव 로 हिंदी में अहल्दि को हजए टिलंगाना नमोर उन पर ट्रमरीक को हिंदी में हल्दी भोलते हैं लोगाना हल्दी में नम्वर वन तिलंगाना फिर उसके बाद और आज़ चलते हैं आप देखे जहां पहर प्रोड़क्टिवैटि ईकमपेर कियाए वैसे तो इतनी іporte इसलेज में अमुरूलोग सोलूं सब्षजीड मेंगल में आ में नायोग समills को उता है। सबस्यादा कहां पर होता है महराष्ट में लेकिन सबस्यादा प्रोड़क्टिविटी तमिल नाडू की है और सपोर्टा में तमिल नाडू की बींस में भी तमिल नाडू की है बैंगन में उत्तर प्रदेश की सबस्यादा प्रोड़क्टिविटी ठीक है सबस्यादा प्रोड टेस के लेकिन production होता है महाराष्ट में ठीक है उसके बाद आलू में सबस्याधा प्रोडक्टिवटी गुजरात किये लेकिन सबस्यादा प्रोडक्टेशन होता है यूपी में और इंप्र्ड रूपाटर है टमध्र का होता है सबस्यादा वह आप बताइएगा और Productivity सबस्यादा इमाचल प्लान्टेशन क्रॉप में सबस्यादा प्रोडक्टिविटी होता है कि इस एनला में Productivity Aronachal की है चीली में देखा था हमने अभी कि DryUE जो होता है वह आन प्रधेस में होता है सबस्यादा और Green चीली होता है टामारी इंड yawnि-क इमली की प्रोड्िक्टिविटी महराष्ट की है टर्मारी की अनि की हलदी की महराष्ट की है और लूस फ्लावर की सबस盂रा है जिक्यम की तो ये खतम हुआ इसके साथ बस, अब इसमें देखिये क्या है कि इसमें देटा बहुत जादा है और मैं इसलिए बहुत शॉर्ट फॉर्म में बता रहा हूँ बहुत जल्दी बता रहा हूँ आप लोग इस वीडियो को दो तीन बार देखके इसके नोट बना लेना तो अग्री कल्चर का मतलब और कोई डेटा होई नहीं सकता है जहां के भी आप हो वहां के जी के है इंपॉर्टेंट रट लेना आप ठीक है हम लोग यूपी की बात करेंगे जैसे एपल का प्रोड़क्शन सबस्जादा कहा होता है कश्मीर में और यह कहां कहां होता है बारा मुला कुपोड़ा बाकी मैं आपको दे दूँगा यह वाली चीज जो है यह आप पढ़ लीजेगा यूपी जैसे अगर यहां पर देखें आप तो यह है जो बनाना यानि कि केले का प्रोड़क्शन होता है सबसे आदा यहां पे यहां पे दिया हुआ है यह ठीक है तमिल नाडू में और यह लेकिन केला यूपी में कहां कहां गया जाता है गोरकपुर, कुशिनगर, फतेपुर, कोशंबी और माराज गंज तो ये सब चीज़े हैं एक बार देख लिएगा साइट्रस फ्रूट देखे आंद प्रदिस में कहा कहा है वो सब चीज़े दी वही हैं इतना important नहीं छोड़ देते हैं इसको लेकिन एक बार अगर आपको जो agriculture की अलग से त्यारी कर रहा हूं वो लोग जरूर देख लिएगा तो agriculture वाले जो लोग है उनके लिए important हो सकता है मेरे साब से ठीक है अब इसके बाद देखते हैं हम लोग ये सब हो गया आपका आते हैं directly 358 वाले पेज़ पे जो important है 358 जैसे यह अगर आप देख सकते हैं यहां पर कि water million का दिया है इसमें भी वही सब दिया हुआ है यह यहां से आते हैं देखें यह onion और potato, tomato, prices और arrival है इतना important नहीं है वैसे देखें जो यह वाला है बाकी जो लोग normal exam की तेहरी कर रहा है उनके लिए मेरे साब से जरूरी नहीं है यह actually हर crop wise कहां पे कितना मतलब marginal farmer के पास है small के पास कितना है यह सब दिया हुआ है यहां पे तो agriculture वाले लोग पढ़ लिए पूरा crop wise दिया हुआ है हमारे लिए important क्या है अब के लिए agriculture input अगर आप देखें अब देखें इसमें बड़ा interpretation निकालने कोशिश की है मैंने कि क्या जैसे इसमें उस पूरे चार्ट में क्या क्या चीज़े हमको जानने चाहिए वो सब चीज़े निकालने की कोशिश की है यहां पे मैंने और उसमें एक चीज़ मैंने यह पाई यह वाली है पूरी analysis की है मैंने इसलिए यहां से मिली है देखें NPK जो हम करते हैं fertilizer में अगर आप देखें तो NPK जो होते हैं nutrients वही उसी पे based होते हैं हमारे fertilizer इंडिया में ठीक है और उसमें सबसे आदा जो consumption होता है किसका nitrogen based का और number two पे होता है आपका potassium और number three पे होता है आपका NPK potassium और K से हो गया नहीं P से phosphorus मतलब second number पे phosphorus थर्ड number पे potassium तो यह यहां पे data important है ठीक है तो अगर माल यह पूछ लिया जाए कि सबसे आदा consumption nitrogen based का होता है कि phosphorus based का होता है कि potassium तो answer क्या होगा nitrogen ठीक है याद रखेंगे यह ज़रूर याद रखेंगा कि यह telegram channel जो है आपको join करना PDF मिलेगी इंपे फिर उसके बाद और आगे आते हैं और बहुत important चीज़ यहां पे निकाली है मैं यहां डूर के यह और यह actually interpretation है इस पे सवाल आएगा कई से आएगा वो यह देखो NPK based होते हैं हमारे fertilizer अब देखिए अगर आप देखें तो production हमारा है जो सिर्फ हम nitrogen और phosphorus का production करते हैं fertilizer का potassium based जो होते हैं आपके K based ठीक है उसका based हम production नहीं करते हैं पूरा का पूरा hundred percent report करते हैं यह question आ सकता है पहले आया भी हुआ है तो इंडिया में सिर्फ nitrogen based और phosphorus based जो होते हैं हमारे fertilizer उनका production होता है potassium based जो होते हैं आपके K based जो होते हैं वो हम पूरा import करते हैं इसको जरूर जोइन कर लेज़ेगा study for services चीक है तो यह चीज important थी यहां पर ठीक है अब और आगे चलते हैं आपे और हम आते हैं 459 page पर जो बहुत important है word वाला data दिया हुआ है कुछ बहुत जरूरी data है वो देखे एक्सपोर्ट इक्सपोर्ट दिया हुआ है हम दूसरी report भी देखेंगे न बहुत बहुत इसमें पढ़ना वड़ता है और सब कुछ मैं पढ़के लाया हूँ आपके लिए देखें इसमें दो चीजे यहां पर fact यह दी हुई है कि जो per capita आपकी fruits की availability है कितने gram per day मिलता है इंडियान्स को 2016 सत्रा के साब से 200.6 ग्राम जो है fruits की availability है इंडिया में पर capita और सब्जियों की ज्यादा है 378 ठीक है 378 ग्राम सब्जी खाते हैं हम लोग डेली पर capita मतलब average इंडियन के साब से गरम निकाले है तो साड़े 378 ग्राम हम सब्जी खा जाते हैं और फल खाते हैं 200 ग्राम यह important data था इसलिए बताना जरूरी था यहां पर और बाकी तो इतना नहीं है अब इसमें आते हैं 466 वाले पेज़ पे हम लोग यहां important है कुछ बाहर का data दिया हुआ है और इसमें यह important है यहां पर कि जो total अगर आप देखें इसमें कि gross cropped area और में सबसे अधा कहां पर है ठीक है सब gross cropped area में sorry मतलब unirrigated जो है area सबसे अधा कहां पर है irrigated सबसे अधा कहां पर है और total जो है आपका वो कहां पर है देखें मैंने आपको यह बताया था यह शरी अब आ जाते हैं यह word scenario पर कि इंडिया का word position है यह सब चीज़ है और यही वाला fact important है कुछ data देखके मैं भी shock डूँ और मैंने और थोड़ा news देखने कोशिश की लेकिन वो सब सब सही है यह latest updated है देखें इंडिया area wise इंडिया का कितना है 329 है और word का 2.4% जो area है वो इंडिया cover करता है दो 2.4% जो है इंडिया cover करता है साथ में नंबर पर area wise अब देखें यहां पर जो है official list दी हुई है कई जगे यूएस चाइना में confusion है तो यही वाला आज से मानना रशिया नंबर उन पर है area में नंबर उन पर पूरी दुनिया में Canada नंबर टू पर यूएस नंबर 3 पर चाइना नंबर 4 पर है ठीक है और ब्राजील है फाइब पर 6 पर है Australia 7 नंबर पर हम है land area के हिसाब से ठीक है तो यह है total area में मतलब हिसाब से और land area के हिसाब से area land में अगर आप देखेंगे तो हम number 2 पर है number 1 पर कौन है USA यह रट लेना यह data आता है बहुत important है population में तो आप जानते हैं हम हमारे पास word की कितनी 17.8% population है और number 2 पर है agriculture में भी हम number 2 पर है total population wise भी ठीक है और area land में हमारे पास पूरे दुनिया का 11.3% है आपका ठीक है तो यह economically पूरी दुनिया में दाले होती है 25% तो हम इंडिया नी हुगाते हैं और हमारा कंजमसन भी बहुत ज़्यादा है इत्ता होगाते हैं फिर भी पूरा नहीं पड़ता है बाहर से लेना पड़ता है और सीट के मामले में अगर आप देखेंगे तो ग्राउंड नट में हम सेकं प्राटर में नंबर दो पे हैं प्याज में नंबर दो पे हैं कैबेज और उस पे नंबर दो पे हैं कैबेज में नंबर दो पे हैं कॉली फ्लावर पे भी नंबर दो पे हैं बैंगन में भी नंबर दो पे हैं यहां सब जगह चाहिना चाहिना है ठीक है फ्रूट्स एक्स्क और चाय में अगर आप देखेंगे, चाय में हम नंबर दो पे हैं, चाइना के बाद और कॉफी में जो हैं हम नंबर सिक्स पे हैं, ब्राजील के बाद जूट में हैं नंबर वन पे, ठीक है, तो ये चीज़ हैं आपे, अच्छा यहां पे सुगर केन वाला जो है, वो यहां प यूपी है जो इसका बचा कुछा डेटा होगा वो मैं सेकेंड पाइट में कर दूंगा अप्टेंशन मत लीजेगा चाय में नंबर टू पे आ गए हम पूरी दुनिया में प्रोडक्शन में यह आप याद रट लीजेए इसको इसको देखके मैं भी शौक हुआ था कि यह वा टुबैको लीज़ में नंबर थ है नंबर उन पर चाइना है कैटल जो लाइव श्टॉक के पपलेशन में नंबर टू पर हैं ब्राजील नंबर नं पर भैसो में नंबर उन परहए, चिकेन में नमबर 7 पे हैं और agriculture ट्रैक्टर इन यूज में नमबर 2 पे हैं देखे टोटल मिल्क के प्रोडक्शन में हम नमबर 1 पे हैं ठीक है टोटल एक के प्रोडक्शन में हम नमबर 3 पे हैं नमबर 1 पे चाइना है और टोटल मीट के प्रोडक्शन में हम पर कितना होता है दोटन लिखा हुआ है यह ही सब लिखा हो तो इंडिया हैम में न नबर फूर पर ठीक है और केले mechanics नमबर नक में इंडिया चैना है ग्रेप में अंगूर अन्गूर में मतलब ठीक है तो उसके बाद है आम में number 1 पे है India और संत्रे में number 1 पे है Brazil number 3 पे India ठीक है उसके बाद लेमन में India number 1 पे है आप देखी चुके हैं, citrus fruit में जो है, total में अगर आप देखेंगING citrus fruit में तो इंडिया नमबर थ्री पर है चाइना नमबर उन पर है और पपीते में नमबर उन पर है इंडिया है ठीक है उसके बाद पाइनेपल में इंडिया है आपका कितने नमबर पर तीन तीन शेक साथ में नमबर पर है वेजी टेपल और मेलन के प्रोडक्शन में हम इंडिया में नमबर डू पे हैं ठीक है टमाटर में नमबर दो पे हैं हम पूरी दुनिया में प्याज में नमबर दो पे हैं चाइना के बाद और आलू में भी नमबर दो पे हैं चाइना के बाद ठीक है है और ट्रांस्परांटिंग होता है और हार्वेस्टिंग होता है इंडिया में अलग अलग जगह में अलग अलग होता है बस इसका यह जरूरेसन है बाकी हो गया यह ठीक है तो मतलब सब का अलग अलग है अगर कभी ऐसा स्टेटमेंट आ जाए कि सब एक ही होता है तो वो नहीं है और उसके बाद ये वाला जो है एक लास्ट में अब देखिए यहां पर बड़े इंपॉर्टेंट चीज यह दी हुई है कि बड़े डिसकवरी दी हुई है इसे एपिल की इंडिया में हुआ था और इंडिया में कहा कहा हुगाते हैं यह सब मैंने बता दिया उत्तर प्रदेश में केला वगा जाता है गोरकपूर कुशिनगर फतेपूर कौशंबी और महाराज गिन्भी ठीक है तो और यह सब इसके देखिए यह वाराइटी भी लिखे हुई है अच्छा ये वाराइटी भी है यहां पर ठीक है तो यह आपकी एपिल की है वाराइटी इतनी चीज़े तो रियाद नहीं रखी जा सकती है देख लिए ना एक बार आप मैं नहीं बता रहा है इसको बोलते बोलते मेरा मून थक गया है यह देख लिजेगा आप ठीक है उत्तर प्रदेश की जो है केले की वैराइटी जीनाइन है ड्वार्फ केवेंडी से हलपोन है चीनिया है और चीनी चंपा वाह आलू अजावत अशिया में हुआ था कहां कहां हुआ है यूपिम मैं बता चुका हूँ ठीक है ग्वावा ट्रॉपिकल अमेरिका में हुआ यह औरीज रीजन हुआ थ है еци across ड्रॉपिकल आन्म टरॉपिम अुस्के बाद टाव का जो ए पेरूवीयन और मेक्सिघ्गो का ओरीजीन है यह अगन इंडिया का जो है तो पहली बार हुआ था मतलब गार्लिक जो है लेसूं से इंटलेशिया में वह था और और कोकोनट में अगर आप देखेंगे तो कोकोनट में साउथ पैस्बिक में हुआ था ठीक है और कोकोनट का हम लोगों ने वह नहीं देखा शायद एक मिनट यह शायद हमसे छूट गया था यह कोकोनट मतलब नारियल के प्रोड़क्शन में केरला है नंबर वन पर टीक है नंबर टू पर तमिलनाट हुए नंबर थ्री पर करनाट यह याद रखेगा और यह वैसे तो मैंने सब पताया ता पता नहीं यह कैसे छूट गया ठीक है यह याद रखेगा ठीक है एक और चीज़े वालनट में जो नंबर नं पर है जम्मो कश्मीर याद रखेगा नंबर टू पर उत्रागंडे बाकी मैंने इसमें पूरा देख है और बाकी कोई चीज नहीं हम लोग भूले है ठीक है रोज का जैसे यहां पर वाता है कुछ ओरीजन वाली चीज़े हैं जीके वाली चीज़े हैं मेरे साथ से इंपॉर्टन रही है लेकिन फिर भी देख लो एक बार और उसके बाद हम लोग अग्रिकल्टर रिपोर्ट क सब्सक्राइब किते हैं do difference होता है cropping density मैंने बताई दी थी 142 परसेंट है और net zone area जो है इस समय latest data के हिसाब से करीबन 43 परसेंट है total geographical area का और net irrigated area कितना है 68.4 million hectare ठीक है तो यह चीज है यहाँ पर important और देखिए जो agriculture का GDP में वेटे जब गिरता जा रहा है यह यहाँ पर दिखाने की कोशिश की है कि आप देखें पहले 2013-14 में 18.6 परसेंट था contribution ठीक है फिर और गिरा और गिरा 16-17 में 17.4 परसेंट जो है agriculture जो है वो total GDP में contribute कर रही है यह एक चीज यहाँ पर बताने की ज़रूद थी तो और देखें जो percentage growth है 2014-15 में तो agriculture का माइनस में आ गया था 15-16 का है .7 परसेंट एग्रिकल्चर वाले सिक्टर का और 16-17 का 4.9 परसेंट है और 13-14 का 5.6 परसेंट है तो मतलब 2013-14 से गिरा और फिर यह बढ़ना चालू हुआ है 2016-17 में 4.9 परसेंट है रट लेना यह चीज रटने वाले फेक्टर है आते हैं एक्जाम में यह चीज ग्रोथ परसेंटेज ही पूछ ले ठीक है उसके बाद फिर यह है एक चीज़ यहां से निकालने की ज़रूद यह है कि कउंस ही क्रॉप है जिसका सबसे अदा एरिया तो वो कउंस ही है वो है आपकी राइस ठीक है तो चावल के अन्डर में अगर आप देखेंगे सबसे अदा एरियोंद पर और सबसे अदा प्रोडक्शन किसका कभी कभी तो ऐसे का प्रोडक्शन कितना है 2016-17 के साब से थैटी टू पॉइंट वन जीरो मिलियन टन है तो यह जरूर याद रखेगा और फिर उसके बाद पुल्स का प्रोडक्शन कितना है 2017-18 में तो यह शायद 24 के आसपास है चावल का और सबस्यादा एरिया भी नहीं के पास है चावल के पास ठीक है फिर एक चीज़ यहाँ पर हम लोग जाएंगे प्र governo के ठला 13 नमबर पेज पे। और यह है देखे यह क्या है कि यह प्रोडक्टिविटी है learning type war च सबसके हपने और 99 प्रोड़ के उन प्रोडिचिन कितना है 305 और अरिया इसका 224.9 कर्ड़्विटी इसका इतना important है यहां पर यह सब वहीं लिखा है वह ग्राफ आप बने वह इतना important है 49 पर जाएंगे हम लोग यह important है यह वाला जो आपका total है यह ठीक है oil seed का production target हमने कितना रखा है 30.5.5 million ton oil seed का तो यह important चीज है को यही पूछने कभी कि oil seed का production target हमने कितना रखा है तो 35.5 और 9 major oil seed होती है सबसे ज़्यादा उन में से किसका production होता है soya bean का यह ज़रूर याद रखना है soya bean का सबसे ज़्यादा production होता है 9 major जो oil seed है groundnut caster, sesame, major seed, R&M, or linseed, safflower, sunflower और soya bean सबसे ज़्यादा production किसका होता है soya bean का 2016 में total किसका हुआ कितना oil seed का 32.1 अब oil seed में number one कौन है प्लस यह सब चीज़ें यह अलग से data एक और report है second part में करेंगे उसको फिर मैं यह complete जोड़ दूँगा इसको जोड़ दूँगा और वो second part का जोड़ दूँगा प्लस forest वाला data जोड़ दूँगा तो complete comprehensive हो जाएगी 91 वाला पेज पर चलते हैं हम लोग वहां पर एक important data है यह पूसा क्रसी करके mobile app है और माल यह पूसा पूछ लें पूसा क्रसी किस चीज़ कि इसका ही जो है क्या है तीम क्या लैब तो लेंड उसके बाद एक और चीज है आप important 124 नंबर पेज पर और वो यह है अग्रिकल्टर सेंसर हुआ था उसमें यह क्या है यह फीमेल का डेटा है कि कि जो इंडिया में फीमेल है उनके पास कितना लैंड है यह सेंसर का डेटा दो तीन बार दिखाए गया इसलिए मु important है 159 पेज यह है यह वाला अब देखें इंडिया की जो top 10 agriculture commodity होती है जो हम export करते हैं value wise number one पे कौन सी है बासमत्य है number two पे spices है मतलब value wise सबस्यादा हम क्या export करते हैं बासमत्य चावल number two पे spices मसाले और देखिए अगर आप एक चीज और देखें कि agriculture का जो यह जो शेर है agriculture import में ठीक है और यहां पी यह चीज है अच्छा export में अगर हम देखें तो export का जो share है मतलब हम जो agriculture export का total export में कितना share है वो है करीबन कितना 12.27% ठीक है तो percentage जो है आपका यह agriculture का है आपका यह total export में है गिरता जा रहा है ठीक है 13.9% था 2012-13 में और 2016-17 में 12.27% हो गया total जो हम export कर रहे है agriculture का उसमे percentage गिरता जा रहा है सबस्यादा हम export क्या करते हैं value wise चावल बासमत्य और मसाले उसके बाद फिर import की बात करें आप तो import जो है हमारा बढ़ता जा रहा है यह गलत बात है और import आप देख सकते है total import में agriculture import कितना है 6.42% ठीक है इंडिया में बताईए इतनी fertile land है second number पे available land है फिर भी हमको import करना पड़ता है top 10 community क्या है जो हम इंपोर्ट करते है vegetable oil number नमबर उन पर नमबर टू पर pulses है और number त्री पर fresh fruit है मतलब pulses हमारी इतनी डिमांड है कि हम पूरी दुनिया के largest producer है फिर भी हमको import करना पड़ता है तो export में देख सकते हैं यह diagram के थूर राइस है number नमबर उन पर commodity number two पे spices है और import में number उन पर vegetable oil है ठीक है यह है इसमें और एक 180 पेज लास्ट बस इसी के साथ खतम हो गया अब देखें यहां पर इसलिए important कि यह कुछ चीजे हैं यह आप गुरट लीजेगा एक्जाम में पूछ लेते हैं यह जैसे coconut development board कहां पे कोची में के इरला में national authority culture board कहां पे गुरगाओं हरियाना में autonomous body है सब national cooperative development operation कहां नहीं दिल्ली में small former agri business consortium कहां नहीं दिल्ली में ठीक है national institute for agriculture extension management है अधराबाद में national institute for agriculture marketing जैपूर में है planted management अधराबाद में है यह सब चीजे बस इसे के साथ खताम होता है अब कुछ चीशे होर बच गई है भी वो इस report में नहीं थी वह वाली चीजे जो बच गई है वो हम आपको दे देंगे एक और छोटा सा वीडियो लेकिन important चीजे थी जितनी भी है इन और बता दीजेगा कि एक बात और मैंने जो बताये थी चीजे comment करने को please comment कर दीजेगा बस मिलते हैं जाहिंद